तो अब तेजस्वी यादव को लेकर खूब चर्चा चल रही है कि वो बिहार की राजनीति को बदल रहे हैं। बिहार की राजनीति को कैसे बदल रहे हैं, तो इसे आप समझिए कि अगर Twitter पर कोई तेजस्वी यादव से कहता है कि फलानवा थाने के दरोगा साहब ने पांच सौ रुपया रिश्वत ले लिया और तेजस्वी यादव तुरंत उसका रिप्लाई करके कहते हैं कि दरोगा साहब गिरफ्तार किए जाएंगे या दरोगा साहब पकड़े जाएंगे, तब आप सोचिए कि कितना बड़ा असर पड़ेगा। और इसी चीज को लेकर चर्चा चल रही है कि अब तक बिहार में कोई नेता इस प्रकार से Twitter के जरिए या सोशल मीडिया के जरिए कुछ नहीं कर रहा था, लेकिन एक युवा नेतृत्व आया, उप मुख्यमंत्री के रूप में एक युवा चेहरा उप मुख्यमंत्री बना, तब यह सब कुछ देखने को मिल रहा है। जहां Twitter पर अगर कोई शिकायत करता है तो तुरंत राज्य का उप मुख्यमंत्री कहता है कि कार्रवाई करेंगे। और इसको लेकर खूब चर्चा चल रही है कि तेजस्वी यादव बिहार की राजनीति को बदल सकते हैं। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. यह वीडियो रैपिडो ऐप के द्वारा प्रायोजित है। अब पटना में कहीं भी कम पैसों में जल्दी पहुंचना बहुत आसान हो गया है रैपिडो ऐप के साथ। रैपिडो ऐप आज ही डाउनलोड कीजिए और पाटलिपुत्र से राजा बाजार तथा राजा बाजार से पाटलिपुत्र मात्र छह रुपए प्रति किलोमीटर में पहुंचिए। महेंद्रू से अगर बाजार समिति जाना है या फिर राजेंद्र नगर से महेंद्रू तो मात्र बीस रुपए में, और इसके बाद अगर बोरिंग रोड से पाटलिपुत्र तो मात्र उन्नीस रुपए में, और कुम्हरार से अशोक राजपथ तो मात्र छह रुपए प्रति किलोमीटर में। इसके अलावा और भी कई सारे रूट्स हैं पूरे पटना में, तो रैपिडो बाइक से कम पैसों में जाने का लाभ उठाइए। अपने मोबाइल का प्ले स्टोर खोलिए, वहां पर रैपिडो बाइक टैक्सी ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए। अब वापस आते हैं तेजस्वी यादव पर। बिहार की सबसे बड़ी समस्या क्या है? तो बिहार की सबसे बड़ी समस्या अगर आम जनता के बारे में हम बातचीत करें, जिससे हर कोई कभी ना कभी गुजरता है, तो वह यह है कि अगर किसी सरकारी कार्यालय में जाएंगे तब बाबू इशारा करके पहले ही कहेंगे कि हमारे हाथ में पचास सौ पांच सौ पकड़ा दीजिए और आपका काम तुरंत हम कर देंगे। और अगर आप बाबू को वहां पर जो अधिकारी हैं, जो कर्मचारी हैं, उनको रुपया नहीं पकड़ाएंगे तब वो आपका काम नहीं करेंगे, आपको बेवजह पांच पांच दिन दस दस दिन दौड़ाएंगे। और बाकायदा तेजस्वी यादव जब आरा के दौरे पर थे तो उन्होंने कहा भी था कि बेवजह आम जनता को सरकारी कार्यालयों में बार बार दौड़ाना भारी पड़ेगा। और उन्होंने कहा था कि हम अधिकारियों को छोड़ेंगे नहीं अगर बेवजह किसी भी आम आदमी को बार बार सरकारी कार्यालयों का चक्कर कटवाया जाए। और बार बार सरकारी कार्यालय के चक्कर कटवाने का सीधा सा मतलब होता है कि वो आदमी सौ पचास पांच सौ हमको दे दे, हम आसानी से उसका काम करवा देंगे। लेकिन अब चूंकि Twitter पर अगर डिप्टी सीएम राज्य का इतना ज्यादा एक्टिव है, तब आप सोचिए कि अगर कोई ये ट्वीट करके कहता है कि फलानवा थाने के बाबू या फलानवा प्रखंड कार्यालय के बाबू ने हमारे काम के लिए 150 रुपया लिया या वो मांग रहे हैं, और अगर उप मुख्यमंत्री कहते हैं कि इस पर हम जांच करवाएंगे, कार्रवाई करवाएंगे, तब कितना बड़ा असर पड़ेगा। अगर एक आदमी, दो आदमी, पांच आदमी पर कार्रवाई होगी तो निश्चित तौर पर हजारों लोग डरने लगेंगे। और अन्य राज्यों में इसी चीज को लेकर कहा जाता है कि वहां पर काफी हद तक स्थिति सुधरी है, क्योंकि वहां के जो जितने सरकारी डिपार्टमेंट हैं वो सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, जिसके जरिए लोग आसानी से उनके पास तक पहुंच जाते हैं। अब अगर तेजस्वी यादव इसी प्रकार से Twitter के जरिए आम समस्या सुन लेते हैं तो निश्चित तौर पर लोग अपनी समस्या को बहुत आसानी से उन तक पहुंचा देंगे। और दूसरी बात, असलियत में क्या हो रहा है तेजस्वी यादव को इसके बारे में भी पता चलेगा। और इसीलिए अब चर्चा चल रही है कि तेजस्वी यादव बिहार की राजनीति को बदल देंगे, बिहार की राजनीति में जो काम करने का तरीका था उस काम को बदल देंगे। और तेजस्वी यादव अगर सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, सोशल मीडिया के जरिए इस प्रकार से काम करते हैं, तब सीधे आम जनता के मन में उनके लिए अच्छी अच्छी छवि बनेगी और इसका असर तेजस्वी यादव पर निश्चित रूप से पड़ेगा, उनका चेहरा और अधिक चमकेगा। तो कुल मिलाकर तेजस्वी यादव ने अब कह सकते हैं कि एक नई परंपरा को शुरू कर दिया है, क्योंकि अब तक बहुत कम इक्का दुक्का ऐसा मामला होगा कि जब Twitter पर बिहार का कोई नेता किसी समस्या को सुन ले और उसके समाधान के लिए रिट्वीट कर दे, उसके समाधान के लिए आदेश दे दे। लेकिन तेजस्वी यादव ने बता दिया कि अब वाकई में बिहार बदल रहा है, बिहार की राजनीति बदल रही है। अब अगर रिश्वतखोरी करेंगे, गलत काम करेंगे, तब केवल 10 सेकेंड 1 मिनट के अंदर ट्वीट करके आदमी हमारे तक अपनी बात पहुंचाएगा और हम तुरंत कार्रवाई का आदेश देंगे। बाकी आप क्या सोचते हैं कि तेजस्वी यादव सोशल मीडिया पर अगर एक्टिव रहते हैं तो उसका कितना बड़ा फायदा होगा, स्थिति कितनी सुधरेगी, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। बाकी आप Janta Junction देख रहे थे, कैमरे के पीछे पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।